हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का CHAMPIONSOFGA YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं माध्यमिक शिक्षक वर्ग दो विज्ञान का Practice Paper 37। तो आज के भी इस वीडियो में हम लगभग तीस से ज़्यादा क्वेश्चन, लगभग सैंतीस क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपने साथ एक कॉपी और एक पेन लेके बैठिए। मैं आपसे जो क्वेश्चंस पूछता हूँ इस वीडियो में, या मैं जो भी क्वेश्चंस पढ़ूंगा उसके आंसर्स अगर आपको पता है तो मेरे आंसर्स मार्क करने से पहले ही आप अपने आंसर्स को कॉपी में नोट करें और लास्ट में वीडियो खत्म होने के बाद आप एनालिसिस करें कि जितने भी क्वेश्चंस मैंने आज के वीडियो में डिस्कस किए हैं उसमें से कितने क्वेश्चंस जो है आपके सही हुए हैं। तो आपके लगभग तीस के आसपास क्वेश्चन सही होना चाहिए, तो आप ये मान के चलिएगा कि आपकी तैयारी अच्छी है। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप अंत तक देखिएगा इस वीडियो को और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके भी पूछ सकते हैं। वीडियो की Pdf file की लिंक भी आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। और पुराने वीडियो देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, वहाँ पर मैंने सारे वीडियो की जो है लिंक नीचे दे रखी है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, मानव शरीर का कौन सा अंग टाइफाइड से मुख्य रूप से जो है वो प्रभावित होता है? तो फ्रेंड्स, मानव शरीर का कौन सा रोग जो है वो मुख्य रूप से टाइफाइड डिसीज से जो है वो प्रभावित होता है? तो इसका आंसर आपको पता होगा, ये है इंटेस्टाइन। तो जो आंत होती है ये टाइफाइड में काफ़ी प्रभावित जो है वो हो जाती है। सेकंड क्वेश्चन है, पानी की गंदगी से फैलने वाला रोग इनमें से कौन सा है? मलेरिया तो नहीं फैलता है, प्लेग, टाइफाइड या टीबी। तो फ्रेंड्स, पानी की गंदगी से जो फैलने वाला डिसीज़ है वो है टाइफाइड। और टाइफाइड में मैंने आपको बता दिया है, आंत जो है वो एक, अ, अंग मुख्य रूप से प्रभावित हो जाता है टाइफाइड बीमारी में। और टाइफाइड जो ये पानी की गंदगी से फैलने वाली डिसीज़ है। अगला क्वेश्चन है, कैंसर अस्थि मज्जा के कौन से भाग को प्रभावित करता है? तो जो कैंसर डिसीज़ है ये अस्थि मज्जा के लुकेमिया भाग को मुख्य रूप से प्रभावित करता है। अगला क्वेश्चन है, एक्यूपंचर, एक्यूपंचर डैश में अधिक प्रचलित है। तो एक्यूपंचर जो है यह थेरेपी जो है फ्रेंड्स चीन में काफ़ी, अ, ज़्यादा जो है वो, अ, प्रचलित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएमआर का टीका किस बीमारी में दिया जाता है? तो फ्रेंड्स, एमएमआर का जो टीका है वो जिस डिसीज़ में दिया जाता है उसका नाम है measles, M for measles, M for mumps and R for rubella. तो एमएमआर का पूरा नाम भी पूछा जा सकता है। तो मीजल्स, मम्स और रूबेला, इन तीनों डिसीज़ को ठीक करने के लिए एमएमआर का टीका दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी आंसर आसान है, एड्स का फुल फॉर्म पूछा है आपसे। तो एड्स का फुल फॉर्म होता है acquired immuno, uh, deficiency syndrome. Option number C जो है यहाँ पे सही है। सेवंथ क्वेश्चन है, जीवाणुओं की रोम जैसी संरचना को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, जीवाणुओं की रोम जैसी संरचना को हम फ्लैजिला के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा अम्ल पेट के जीवाणुओं को नष्ट कर देता है? तो फ्रेंड्स, एक ऐसा एसिड का नाम हमको बताना है जो जीवाणु को नष्ट करता है हमारे स्टोमक के अंदर। तो ये है एच सी एल, जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारे बॉडी के अंदर ही प्रोड्यूस होता है स्टोमक में, और ये जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं भोजन के साथ उनको ये नष्ट करने का काम कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोफीलिया एक आनुवांशिक रोग है जिसका परिणाम इनमें से कौन सा है? तो हीमोफीलिया एक आनुवांशिक रोग है, तो इसका जो परिणाम है वो यही होगा कि रक्त का थक्का नहीं जमेगा, यानी कि क्लोटिंग जो होती है वो नहीं जम पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्यूपंचर इनमें से क्या है? तो फ्रेंड्स एक्यूपंचर जो है वो सुइयों के माध्यम से जो है उपचार किया जाता है, और ये मैंने आपको बता दिया है, ये चीन के अंदर ये थेरेपी काफ़ी ज़्यादा यूज़ की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिफ्थेरिया रोग से ग्रसित होता है, यानी कि अगर डिफ्थेरिया रोग हो गया है तो मानव शरीर का कौन सा अंग जो है वो प्रभावित होगा? ये होगा गला। मलेरिया रोग जो है वो किसको प्रभावित करता है? तो फ्रेंड्स मलेरिया जो रोग होता है ये प्लीहा जो होता है, स्प्लीन जिसको हम बोलते हैं, उसको प्रभावित करता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा यहाँ पे, प्लीहा यानी कि स्प्लीन को प्रभावित करता है। एड्स में डी का मतलब क्या है? तो acquired immunodeficiency, that is C is correct answer. Thirteen का सी आंसर सही होगा। ग्लूकोमा व ट्रेकोमा किस अंग का रोग है? तो फ्रेंड्स ग्लूकोमा व ट्रेकोमा जो है ये किसमें होता है? तो ये सबको आपको पता है, ये होता है आंखों का, आई डिसीज है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर का, हेपेटाइटिस रोग में शरीर का कौन सा अंग जो है वो प्रभावित होता है? तो फ्रेंड्स हेपेटाइटिस में लीवर जो है, फिफ्टीन का सी, लीवर यकृत जो है वो प्रभावित हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसका सी सही होगा। सिक्सटीन नंबर का है, कौन सा रोग पानी के माध्यम से फैलता है? तो ये मैं बता चुका हूं आपको, हैजा। हैजा जो है ये पानी के माध्यम से फैलता है, और टाइफाइड जो है वो गंदे पानी की वजह से फैलता है, ठीक है। दोनों में थोड़ा डिफरेंस याद रखिएगा। प्याज इनमें से क्या है? प्रकंद है, बल्ब, ट्यूबर या कॉर्न है? तो फ्रेंड्स सेवनटीन नंबर का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बल्ब है प्याज। अदरक होता है रूपांतरित, एक्चुअली अदरक रूपांतरित मूल है, पत्ती, प्रतान, तना, इनमें से क्या है? तो ये है तना, स्टेम है एक रूपांतरित। बांस किस कुल का पौधा है? तो बांस जो है ये घास कुल का पौधा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य चीनी या केन शुगर किसे कहते हैं? तो सामान्य चीनी या केन शुगर जो है ये हम सुक्रोज को कहते हैं। ऑप्शन नंबर ट्वेंटी का ए सही होगा। नाशपाती का खाने योग्य भाग इनमें से कौन सा है? तो नाशपाती का खाने योग्य भाग इनमें से जो है वो है गूदेदार पुष्पासन। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा, सेब का कौन सा भाग खाने योग्य है? तो सेब का जो भाग हम खाते हैं वो है मांसल पुष्पासन। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आलू इनमें से किसका उदाहरण है? तो आलू जो है फ्रेंड्स वो रूपांतरित तने का उदाहरण है। काली मिर्च पादप है डैश, तो काली मिर्च एक पादप है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, झाड़ी।
पौधे के किस भाग से जूट की प्राप्ति होती है? तो ऑप्शन नंबर 25 क्वेश्चंस में आपसे पूछा गया पौधे के किस भाग से जो है वो जूट की प्राप्ति होती है। तो फ्रेंड्स ये होती है तने से, स्टेम से, ठीक है। तो तना जो है इसी से हम जूट जो है वो प्राप्त करते हैं। तो 25 नंबर का क्वेश्चन का आंसर हमारा हो जाएगा तना। क्वेश्चन में एक बार फिर से बोल रहा हूँ, पौधे के किस भाग से जूट की प्राप्ति होती है? तो ये होती है तने से। 26 नंबर का क्वेश्चन है हमारा, रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में हम किसका प्रयोग करते हैं? तो फ्रेंड्स रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में जिसका यूज़ होता है वो है कैरोमल। कैरोमल का यूज़ हम करते हैं। कपास किससे प्राप्त होता है? तो ये आसान है, कपास जो है ये बीज से प्राप्त होता है। प्याज परिवर्तित रूप है किसका? तो फ्रेंड्स ये परिवर्तित रूप है तने का। अगला क्वेश्चन है, होमोसेपियंस किस वैज्ञानिक का नाम है? तो ये मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। तारपीन का तेल किस पेड़ से जो है वो प्राप्त किया जाता है? तो ये फ्रेंड्स चीड़ के वृक्ष से प्राप्त किया जाता है। लौंग प्राप्त होती है किससे? तो फ्रेंड्स लौंग जो है ये प्राप्त होती है पुष्प कलिका से। और शहद का मुख्य संघटक क्या है, यानी कि शहद के अंदर क्या पाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये फ्रक्टोज पाया जाता है इसके अंदर ज़्यादातर। रेबीज़ के टीके की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी? 33। तो रेबीज़ के टीके की खोज जो है वो फ्रेंड्स लुई पाश्चर के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, हाइड्रोपोनिक्स इनमें से किससे संबंधित है? तो ये मिट्टी के बिना पौधे की वृद्धि से हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है। 35 नंबर का क्वेश्चन है हमारा, पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक इनमें से कौन सा है? तो ये है फ्रेंड्स थर्टी फाइव का आंसर नंबर डी, यूरिया। बीज की बुआई के समय सामान्यतः किस उर्वरक का जो है हम उपयोग करते हैं? तो ये हम करते हैं पोटाश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उर्वरकों में कौन सा तत्व अनुपस्थित होता है? तो फ्रेंड्स उर्वरकों के अंदर क्लोरीन जो है वो एब्सेंट होती है, यानी कि ये नहीं पाई जाती है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के वीडियो के 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा, और आपके कितने क्वेश्चंस के आंसर सही हुए हैं वो भी आप मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। 37 में से लगभग आपके 30 25 के ऊपर अगर क्वेश्चंस के आंसर सही है तो आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। 16 तारीख से एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं संविदा शिक्षक वर्ग दो विज्ञान के। तो इससे पहले मैंने आपको से जो प्रॉमिस किया था कि 50 से 60 वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँगा, तो आज से मैं डेली आपके लिए 8-10 वीडियो रोज़ अपलोड करूँगा। तो आप अधिक से अधिक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आप अपने साथ कॉपी और एक पेन लेके बैठिएगा। जो भी क्वेश्चंस मैं आपसे पूछता हूँ उसके आंसर्स आप आ, मेरे जवाब देने से पहले ही नोट कर लें और लास्ट में एनालिसिस करें कि आपके टोटल क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन जो है वो सही हुए हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। Thanks for watching.